नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। मध्य प्रदेश में स्कूल शिक्षा विभाग के ट्रांसफर प्रक्रिया में बदलाव किया गया है। आपको बता दें कि अब शिक्षक ऑनलाइन ट्रांसफर नहीं होंगे। ट्रांसफर के लिए जिला शिक्षा अधिकारी के ऑफिस में आवेदन करना होगा। लोक शिक्षण संचालनालय ने निर्देश जारी किए हैं। एक जिले से दूसरे जिले या एक संभाग से दूसरे संभाग में ट्रांसफर विभागीय मंत्री इंदर सिंह परमार के प्रशासकीय अनुमोदन के बाद किया जाएगा। आपको बता दें कि अब तक ट्रांसफर के लिए ऑनलाइन आवेदन मंगाए जा रहे थे। राजगढ़ जिले के ब्यावरा में सीएम राइज स्कूल में प्रार्थना के दौरान गायत्री मंत्र पर रोक लगाने वाले प्रिंसिपल पर गाज गिरी है। उन्हें CM Shivraj Singh चौहान की नाराजगी के बाद प्रिंसिपल पद से हटा दिया गया। बुधवार को सीएम राइज स्कूल ब्यावरा के प्राचार्य दुष्यंत राणा ने प्रार्थना सभा में बोले जा रहे गायत्री मंत्र पर रोक लगा दी थी। उन्होंने भरी सभा में बच्चों को डांट लगाई थी। इस घटना का एक शिक्षक ने वीडियो बना लिया था। स्कूल की शिक्षिका माजिदा ने वीडियो बनाने पर ऐतराज जताया था। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 के लिए भाजपा की चुनावी बल्लेबाजी के लिए पहली पिच इंदौर सहित मालवा निमाड़ को चुना है। 30 जुलाई को गृह मंत्री अमित शाह प्रदेश की पहली चुनावी सभा लेंगे। बूथ कार्यकर्ता सम्मेलन कनकेश्वरी गरबा मैदान में होगा। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने आज यानी शुक्रवार को गुजरात के गांधीनगर में सेमिकॉन इंडिया इवेंट का इनॉग्रेशन किया। इससे पहले उन्होंने सेमिकॉन इंडिया एग्जीबिशन देखा। इस दौरान उनके साथ केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव और राजीव चंद्रशेखर सहित अन्य लोग मौजूद रहे। पीएम मोदी ने कहा कि पिछले साल सेमिकॉन इंडिया के पहले एडिशन में सवाल पूछा जा रहा था व्हाई इन्वेस्ट, अब सवाल बदल गया है, कहा जा रहा है कि why not invest. PM ने कहा कि आज ग्लोबल इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग के मामले में भारत का शेयर बढ़ चुका है। 2014 में भारत का प्रोडक्शन 3 बिलियन डॉलर यानी करीब चौबीस हजार करोड़ रुपए से कम था। आज ये 100 बिलियन डॉलर यानी करीब 8.2 लाख करोड़ रुपए के पार पहुंच गया है। स्टार चिन्ह वाले सभी करेंसी नोट पूरी तरह से असली हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने गुरुवार 27 जुलाई को बयान जारी कर कहा, स्टार चिन्ह वाले नोट किसी भी अन्य कानूनी नोट की तरह ही वैध हैं। दरअसल पिछले कुछ दिनों से अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक पोस्ट वायरल हो रही है, जिसमें दावा किया जा रहा है कि स्टार चिन्ह वाले पाँच सौ रुपये के नोट वैध नहीं हैं। इसी को देखते हुए आरबीआई ने साफ कर दिया कि स्टार चिन्ह वाले नोट असली हैं। सोशल मीडिया वायरल पोस्ट में जो दावे किए जा रहे हैं वे पूरी तरह से गलत हैं। आरबीआई ने बताया कि उन नोटों पर स्टार चिन्ह होता है जिन्हें रीप्रिंटिंग यानी दोबारा प्रिंट किया गया हो। ऐसे सभी नोट पूरी तरह से असली होते हैं। लोकसभा और राज्यसभा में मणिपुर मुद्दे को लेकर विरोध जारी है। मानसून सत्र के सातवें दिन शुक्रवार को भी दोनों सदनों में जमकर हंगामा हुआ। लोकसभा में सुबह 11 बजे कार्यवाही शुरू होते ही नारेबाजी शुरू हो गई। राज्यसभा में कार्यवाही 45 मिनट तक चली, लेकिन सभापति जगदीप धनखड़ और टीएमसी सांसद डेरेक ओब्रायन के बीच बहस के बाद इसे 31 जुलाई तक के लिए स्थगित कर दिया गया है।
मध्य प्रदेश के कुछ जिलों में तेज बारिश का दौर जारी है। राजधानी भोपाल में दोपहर तीन बजे के बाद तेज बारिश हुई। बड़वानी में नर्मदा नदी खतरे के निशान से सात मीटर ऊपर बह रही है। नर्मदा के तटीय गांवों में डूब का खतरा मंडराने लगा है। वहीं इंदौर शहर में रिमझिम व हल्की बारिश का दौर शुक्रवार सुबह से ही जारी है। मौसम विभाग के मुताबिक मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्से में अगले दो से तीन दिन तक मानसूनी सिस्टम एक्टिव रहेगा। इससे ग्वालियर, चंबल, शहडोल, जबलपुर, रीवा और सागर संभाग में कहीं-कहीं तेज पानी गिर सकता है। इसके बाद प्रदेश भर में मौसम खुल जाएगा। कुछ दिन के लिए बारिश पर ब्रेक लग सकता है। पाँच अगस्त से फिर प्रदेश में तेज बारिश का दौर शुरू होने का अनुमान है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।